नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chirag Paswan ने बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार से पत्र लिख करके केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस पर हुए हमले की जांच की मांग की है। दरअसल कुछ दिनों पहले पशुपति कुमार पारस बाबा चौहरमल जयंती उत्सव में हिस्सा लेने के लिए पहुंचे थे, जहां पर Chirag Paswan के समर्थकों ने उनके खिलाफ नारेबाजी करनी शुरू कर दी थी और बाद में उन पर पथराव किया था, जिसके बाद किसी तरीके से पुलिस सुरक्षा के बीच केंद्रीय मंत्री Pashupati Paras को वहां से बाहर निकाला गया। इसके बाद Pashupati Paras ने आरोप लगाया कि Chirag Paswan उनकी हत्या की साजिश रच रहे हैं। इसके बाद अब Chirag Paswan ने प्रतिक्रिया देते हुए इस पूरे घटना की निंदा की है और मुख्यमंत्री Nitish कुमार को पत्र लिख करके इस पूरे मामले की जांच करने की मांग की है। Chirag Paswan ने कहा कि इतने सालों के इतिहास में आज तक कभी भी उस मेले में इस तरीके की घटना नहीं घटी है, लेकिन जिस तरीके से पशुपति कुमार पारस के कहने पर प्रशासन ने पासवान समाज के लोगों पर लाठियां चलाई हैं, इसकी भी जांच होनी चाहिए और उन्होंने इसकी भी निंदा की है। बता दें कि केंद्रीय मंत्री Pashupati Paras Chirag Paswan पर हत्या करवाने की साजिश रचने का आरोप लगा रहे हैं। इन आरोपों को बेबुनियाद बताते हुए Chirag Paswan ने मुख्यमंत्री Nitish कुमार से पूरे मामले की जांच किए जाने की मांग की है और इसको लेकर के Chirag Paswan ने बाकायदा एक चिट्ठी भी लिखी है और इस पत्र में Chirag Paswan ने पूरी घटना की जानकारी देते हुए कहा कि पासवान समाज के आराध्य बाबा वीर चौहरमल की जयंती हर साल धूमधाम से मनाई जाती है, लेकिन आज तक ऐसी कोई घटना नहीं घटी है। उन्होंने बताया कि जब रामविलास पासवान जीवित थे तो वो हर बार इस उत्सव में शामिल होने के लिए जाते थे और वहाँ के जो लोग हैं उनका भव्य तरीके से स्वागत करते थे और इसके बाद जब अपने पिता के निधन के बाद वो पहली बार वहाँ पर पहुँचे तो उसी जोश और उसी उमंग के साथ लोगों ने उनका स्वागत किया, उन्हें अपना आशीर्वाद दिया और इसके लिए उन्होंने पासवान समाज के लोगों को अपना आभार भी प्रकट किया है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से बड़ी संख्या में बिना धूप गर्मी की परवाह किए लोग उन घंटों तक उनकी बातों को सुनते रहे और उन्हें आशीर्वाद दिया, उसकी वो सराहना करते हैं। उन्होंने कहा कि समाज के द्वारा रामविलास पासवान जी के सम्मान में लगाई गई प्रतिमा का अनावरण भी मेरे ही हाथों कराया गया। जहां एक तरफ पशुपति कुमार पारस पर हुए हमले की निंदा करते हैं, वहीं पहली बार बाबा वीर चौहरमल की जयंती के मेले में मौजूद लोगों पर लाठीचार्ज करने की भी घोर निंदा Chirag Paswan ने की है। उन्होंने कहा, इतने सालों के इतिहास में आज तक कभी भी उस मेले में ऐसी घटना नहीं घटी थी। Pashupati Paras के कहने पर जिस तरीके से प्रशासन के द्वारा पासवान समाज के लोगों पर लाठियां चलाई गई हैं, इसकी जांच होनी चाहिए और इसके लिए उन्होंने मुख्यमंत्री से मांग की है। Chirag Paswan ने अपने चाचा Pashupati Paras पर भी गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि चाचा Pashupati Paras बाबा चौहरमल जयंती के धार्मिक आयोजन में आए श्रद्धालुओं पर शराब पीने का आरोप लगाकर पासवान समाज की भावनाओं को आहत कर रहे हैं और साथ ही ये कहकर भी कि शराब सभी जगह मिलता है, इससे शराबबंदी कानून जो है वो उसकी भी पोल खोल रहे हैं।
पत्र में Chirag Paswan ने मुख्यमंत्री से कहा कि आप प्रदेश के मुख्यमंत्री होने के साथ साथ प्रदेश के गृह मंत्री भी हैं। ऐसे में मेरे ऊपर लगे आरोपों की जांच की मांग करता हूं। यदि जांच में मैं दोषी पाया गया तो यकीनन मुझ पर कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन यदि मैं दोषी नहीं पाया गया तब Pashupati Paras पर कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि ऐसा कर उन्होंने हमारी छवि को बदनाम करने की कोशिश की है। जनता में Pashupati Paras को लेकर बढ़ रहे आक्रोश के कारणों की भी जांच होनी चाहिए। यकीनन बिहार की जनता और ख़ास तौर पर पासवान समाज के बीच Pashupati Paras को लेकर काफ़ी आक्रोश है। जिस तरीके से उन्होंने हमारे नेता रामविलास पासवान जी के निधन के बाद पार्टी को धोखा देने का काम किया और मंत्री बनने के लालच में हमारे नेता के विचारों से समझौता किया, इससे हमारे नेता के समर्थक Pashupati Paras से काफ़ी नाराज़ हैं। पासवान समाज की नाराज़गी हाल ही में हुए बोचहां उपचुनाव में भी देखने को मिली कि जो समाज अभी तक एनडीए का समर्थक रहा था, इस बात से काफ़ी नाराज़ है कि जिस तरीके से दिल्ली में आवास खाली कराने के बहाने हमारे नेता रामविलास पासवान जी की तस्वीरों के साथ तमाम महापुरुषों की तस्वीरों का अपमान किया गया, उसे भुलाया नहीं जा सकता है। समाज में इस बात का आक्रोश है कि इतना कुछ हो जाने पर सिर्फ मंत्री बने रहने के लालच में पशुपति कुमार पारस ने एक शब्द नहीं बोला है। और यही वजह है कि जब वो बाबा चौहरमल जयंती उत्सव में पहुंचे थे तो वहां के लोगों का आक्रोश जो है वो फूट पड़ा और उन्होंने इस तरीके से उन पर हमला किया। हालांकि उन्होंने इस हमले की निंदा की है, लेकिन जो पुलिस के द्वारा पासवान समाज के लोगों पर लाठीचार्ज किया गया था उसकी भी उन्होंने कड़ी निंदा की है और इस पूरे मामले की जांच करने की बात कही है। न सिर्फ जो आरोप लगाए गए हैं Chirag Paswan पर उनकी जांच करने की मांग, बल्कि जो लाठीचार्ज हुआ है उसकी भी जांच करने की मांग उन्होंने मुख्यमंत्री Nitish कुमार से की है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel TheIndiaTop को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।